Dunki vs Salaar cinema के इतिहास का सबसे बड़ा क्लैश। हर तरफ फैंस एक दूसरे से भिड़ रहे हैं, बात इमोशंस पे आ गई है और अब तो बिजनेस एंगल से भी कंपैरिजन चालू हो गया है। सबसे ज्यादा शोज किसको मिले, कौन सी फिल्म की advance booking कितनी हो गई, लेकिन क्या वाकई किसी को पता है कि कौन सी फिल्म को कितना पैसा बनाना है सुपरहिट होने के लिए? किसी ने गलती से पूछ लिया तो क्या जवाब दोगे? टेंशन नॉट, सिर्फ तीन मिनट बाद एक्सपर्ट बन जाओगे तुम। Prabhas वर्सेस shahrukh khan, अनडाउटेडली इस वक्त इंडियन सिनेमा में इन दोनों से बड़ा स्टारडम किसी भी एक्टर का नहीं है। लेकिन जब एक ही दिन पे दोनों की फिल्म एक साथ रिलीज होने लग जाए, ऐसे में क्लैश नहीं वर्ल्ड वॉर होता है बॉस। एंड में जीत के चांसेस किसके और कितने हैं, चलो पता लगाया जाए। सुन के चौंक जाओगे आप, dunki shahrukh khan 2.0 माने कमबैक के बाद एसआरके की सबसे सस्ती फिल्म होने वाली है। पठान 200 करोड़ से ज्यादा और जवान 300 करोड़ में बनके तैयार हुई थी। लेकिन dunki का बजट सिर्फ 85 करोड़ है, जिसमें मार्केटिंग जोड़कर टोटल 120 करोड़ में फिल्म का ए टू जेड सारा खर्चा कवर हो जाता है। हाँ, इसमें शाहरुख की फीस शामिल नहीं है क्योंकि वो प्रॉफिट बेस्ड मॉडल पे काम करते हैं। फिल्म जितना कमाएगी उनका शेयर उतना ज्यादा बड़ा होगा। इतना कम बजट कैसे, यही सोच रहे हो, क्योंकि जवान पठान के कंपैरिजन में dunki बहुत कम टाइम में शूट होके तैयार भी हो गई है। अब ऐसे ही बिना मतलब के थोड़ी rajkumar hirani को इतना रिस्पेक्ट देते हैं लोग। बंदा फिल्म बनाने में पूरा ध्यान देता है, ना कि एक्टर्स के सरनेम पे। और कमाल की बात यह है कि dunki रिलीज से पहले ही अपने बजट से ज्यादा कमाई लेकर वापस भी आ गई है। जी हाँ, पूरे 230 करोड़ का रिटर्न, जिसमें 150 करोड़ की ओटीटी डील और बाकी 80 करोड़ सैटेलाइट माने रिलीज के बाद टीवी पे फिल्म कहाँ आएगी उसके बदले में मिल गए। इस हिसाब से थिएटर में आने के बाद dunki को खुद को सुपरहिट बनाने के लिए 180 से 200 करोड़ का बिजनेस करना है लाइफ टाइम। जी हाँ, सिर्फ इतना ही। अब चलते हैं बॉस बाहुबली prabhas का कमबैक salaar की तरफ। यहाँ पे मामला थोड़ा हाई फाई टाइप का है। salaar इंडिया की one of the most expensive फिल्मों की लिस्ट में आती है गुरु, क्योंकि उसका टोटल बजट 400 करोड़ के आसपास है। और बताया ऐसा भी जाता है कि इस 400 में 100 करोड़ prabhas की फीस भी शामिल है। इतना पैसा एक एक्टर पे क्यों, यही सोच रहे हो? क्योंकि हिस्ट्री में लिखा है जिस फिल्म के लीड पे prabhas का चेहरा हो उसको पैसा वापस कमाने के लिए सोचना थोड़ी पड़ता है। जी हाँ, salaar ने अपने बजट से बिल्कुल थोड़ा कम माने 350 करोड़ का प्री रिलीज बिजनेस ऑलरेडी कर लिया है। इसमें लगभग 160 करोड़ की ओटीटी डील है, जो किसी भी साउथ इंडियन फिल्म के लिए एक रिकॉर्ड नंबर है, और बाकी पैसा सैटेलाइट प्लस म्यूजिक से छाप दिया। इस हिसाब से बॉस salaar को थिएटर्स में रिलीज होने के बाद कम से कम 500 करोड़ का बिजनेस करना पड़ेगा लाइफ टाइम, तब बनेगी पिक्चर सुपरहिट। और हाँ, salaar वर्सेस dunki क्लैश में सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो मैं बताना भूल ही गई, dunki को यूए सर्टिफिकेट मिला है फ्रॉम सेंसर बोर्ड, मतलब विद फैमिली, बच्चों के साथ हर कोई थिएटर में फिल्म को एंजॉय कर सकता है। लेकिन salaar के केस में यहाँ थोड़ा नुकसान हो सकता है क्योंकि फिल्म को अडल्ट सर्टिफिकेट के साथ पास किया है सेंसर बोर्ड ने। डायरेक्टर prashanth neel को चॉइस दी गई थी, 4-5 सीन्स हटा के फिल्म को यूए सर्टिफिकेट दिया जा सकता था, लेकिन नील साहब का मानना है वो सीन्स फिल्म के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं और अडल्ट सर्टिफिकेट नुकसान के उल्टा ज्यादा पब्लिक का ध्यान फिल्म की तरफ खींचेगा। अब देखो, Screen Count सबसे ज्यादा मैटर करता है दोनों मूवीज के लिए और यहाँ पे नॉर्थ साउथ फैक्टर काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नॉर्थ बेल्ट में ऑलमोस्ट 46% शोज dunki को मिल सकते हैं, जबकि 30% salaar को मिलेगा। इसमें 14% एक्वामैन और 10% एनिमल का हिस्सा भी शामिल होगा। लेकिन salaar को कम समझने की गलती मत करिए क्योंकि साउथ में गेम एकदम उल्टा है, वहां तो salaar पूरी तरह dunki को ओवरशैडो कर देगी। और भैया फॉरेन मार्केट्स में भी लड़ाई एकदम कांटे की है, दोनों फिल्में रिकॉर्ड्स बना सकती हैं Day 1 collection का, दोनों का हाइप सॉलिड है उधर। अब देखो फालतू की बातों को स्किप करके डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। पहले दिन dunki vs salaar में कौन सी फिल्म कितना collection करने वाली है। देखो salaar एक इवेंट फिल्म है boss, total pan India cinema, और इसीलिए टिकट प्राइसेस काफी हाई रखे जाएंगे, जिस वजह से क्लैश होने के बावजूद salaar सिर्फ इंडिया के अंदर 70 करोड़ प्लस की ओपनिंग आराम से मार सकती है और टोटल वर्ल्ड वाइड 130-140 करोड़ के आसपास पहुंच सकता है। dunki के केस में गेम थोड़ा उल्टा हो सकता है, ये कोई इवेंट मास फिल्म नहीं है, इसीलिए ओपनिंग डे पे तूफान ना आए, लेकिन लाइफ टाइम में सुनामी कंफर्म है। dunki 50 करोड़ के आसपास इंडिया में ला सकती है Day 1, जबकि वर्ल्ड वाइड सब कुछ मिला के फिल्म शायद एस आर के की सेंचुरी हैट्रिक कंप्लीट करेगी 100 करोड़। अब लाइफ टाइम में dunki vs salaar कौन आगे निकलता है वो तो गुरु सिर्फ और सिर्फ कंटेंट पे डिपेंड करेगा। prashanth neel versus rajkumar hirani, boss ये वाली लड़ाई एस आर के वर्सेस prabhas से भी ज्यादा खतरनाक होगी। रेडी? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.